सामाजिक विज्ञान कक्षा सप्तमी भाग एक, अध्याय नौ, क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण। राजपूत और सूरवीरता की परंपराएँ। 19वीं शताब्दी में ब्रिटिश लोग उस क्षेत्र को जहाँ आज का अधिकांश राजस्थान स्थित है, राजपूताना कहते हैं। तो उन्नीसवीं शताब्दी में जब अंग्रेज़ों का राज था तो उस समय जो ये अधिकांश जो अपना अभी वर्तमान राजस्थान है, इसको राजस्थान की जगह राजपूताना कहते थे। इससे ये समझा जा सकता है कि वह एक ऐसा प्रदेश था जहाँ केवल अथवा प्रमुख रूप से राजपूत ही रहा करते थे। लेकिन ये बात आंशिक रूप से ही सत्य है। ऐसे अनेक समूह थे और भी आज भी हैं जो उत्तरी तथा मध्यवर्ती भारत के अनेक क्षेत्रों में अपने आप को राजपूत कहते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि राजस्थान में केवल मात्र राजपूत ही नहीं रहते थे, इसके अलावा और भी जातियाँ रहती थी, इसलिए इसको राजपूताना कहना भी ठीक नहीं है। इन इसके अनुसार ये जो मध्यवर्ती भारत है वहाँ भी और उत्तर भारत में भी राजपूत रहते थे, ऐसी बात नहीं है केवल राजस्थान में ही रहते थे। ये भी सच है कि राजस्थान में राजपूतों के अलावा अन्य लोग भी रहते हैं, तथापि अक्सर ये माना जाता है कि राजपूतों ने राजस्थान को एक विशिष्ट संस्कृति प्रदान की है। तो यहाँ अधिकतर राजपूत जाति होती थी और यहाँ राजा भी राजपूत थे और यहाँ की संस्कृति वगैरह वो थोड़ी विशेष विशेष संस्कृति दी है इस राजस्थान में। ये रा, सांस्कृतिक परंपराएँ वहाँ के शासकों के आदर्शों तथा अभिलाषाओं के साथ घनिष्ठता से जुड़ी हुई थी। तो जो यहाँ आदर्श परंपराएँ हैं तो उस समय जो उन राजाओं में आदर्श होते थे वही परंपराएँ हैं। लगभग आठवीं शताब्दी से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पर विभिन्न परिवारों के राजपूत राजाओं का शासन रहा। पृथ्वीराज, अध्याय दो, एक ऐसा ही शासक था। ये शासक ऐसे सूरवीरों के आदर्शों को अपने हृदय में संजोए रखते थे, जिन्होंने रण क्षेत्र में बहादुरी से लड़ते हुए अक्सर मृत्यु का वर्णन किया, मगर पीठ नहीं दिखाई। तो इससे भी हमें ये शिक्षा मिलती है, देश के लिए कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। जैसे कि पृथ्वीराज चौहान थे, उन्होंने रण क्षेत्र में लड़ते हुए उन्होंने अपनी बहादुरी दिखाई और मृत्यु को वर्ण कर लिया, मगर उन्होंने पीठ नहीं दिखाई, वहाँ भागे नहीं। तो ये भी एक प्रकार से इनका आदर्श था। देश के लिए हमें भी मर मिटना चाहिए, पीछे नहीं हटना चाहिए, इससे हमें ये शिक्षा मिलती है। राजपूत शूरवीरों की कहानियाँ काव्य और गीतों में सुरक्षित हैं। जो राजपूत हुए उनकी आजकल ऐसे गीत भी गाए जाते हैं, ऐसे काव्य भी हैं, उनके बारे में लिखे हुए भी हैं, उसमें सुरक्षित रखे हुए हैं। विशेष रूप से प्रशिक्षित चारण भाटों द्वारा गाई जाती हैं। एक चारण और भाट जाति होती है जो राजपूतों के उस युद्धों में भी साथ में रहा करते थे और उनकी सूरवीर के ऐसे दो छंद भी बोलते थे, उनमें सूरवीरता जागृत भी करते थे और जो ऐसे सूरवीर राजा होते थे उनके काव्य भी लिखा करते थे।
ये काव्य एवं गीत ऐसे सूरवीरों की स्मृति को सुरक्षित रखते थे और उनसे ये आशा की जाती थी कि वे अन्य जनों को भी उन सूरवीरों का अनुकरण करने के लिए प्रेरित एवं प्रोत्साहित करेंगे। इसका मतलब ये है, जो काव्य और गीत बोले जाते थे, इससे आने वाली जो पीढ़ी पढ़ती थी या गीतों को सुनती थी तो उनमें भी देश के प्रति, अपने धर्म के प्रति सूरवीरता जागृत होती थी। इसीलिए ये चारण भाट इनको काव्य और गीतों के रूप में संजोते थे। साधारण जन भी इन कहानियों से आकर्षित होते थे। इन कहानियों में अक्सर नाटकीय स्थितियों और स्वामी भक्ति, मित्रता, प्रेम, शौर्य, क्रोध आदि प्रबल संवेगों का चित्रण होता था। तो इससे ऐसी कहानियाँ भी सुनाते थे उस समय। <clears throat> स्वामी भक्त भी होते थे, आपस में मित्रता कैसे निभाना, प्रेम कैसे रखना, उनमें शौर्य कैसा था, उनको क्रोध कैसे आता था, इन सभी चीज़ों का उसमें चित्रण किया जाता है गीतों में और काव्यों में। क्या स्त्रियों को भी इन कहानियों में स्थान प्राप्त था? जी हाँ, कभी कभी वे झगड़े के कारण के रूप में विद्यमान हैं। जब पुरुष स्त्रियों को जीतने के लिए अथवा उनकी रक्षा के लिए आपस में लड़ते थे। कहीं कहीं ये भी चित्रित किया गया है कि स्त्रियाँ अपने सूरवीर पतियों का जीवन मरण दोनों में अनुसरण करती थी। सती प्रथा यानी विधवाओं द्वारा अपने मृतक पतियों की चिंता पर, चिता पर जिंदा जल जाने की प्रथा का भी कुछ कहानियों में उल्लेख पाया जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि उस समय स्त्रियाँ भी अपने पति का साथ देती थी और यदि कोई पति युद्ध करते हुए मर जाता था, मृत्यु प्राप्त करता था, सूरवीरता को प्राप्त करता था, तो पति, पत्नी उस पति की चिता पर जिंदा बैठकर उनके साथ ही जल जाती थी। ऐसी परंपरा थी जिसको सती प्रथा कहा जाता है। इस प्रकार जो लोग सूरवीरता के आदर्शों का पालन करते थे, उन्हें अक्सर इस आदर्श के लिए अपने जीवन का बलिदान करना होता था। तो देश के लिए, धर्म के लिए वो पीछे नहीं हटते थे। वो अपने इस देश के लिए, अपनी जनता के लिए, अपने धर्म के लिए बलिदान दे देते थे, मगर पीछे नहीं हटते थे। इससे आने वाली पीढ़ी वो पढ़ती थी तो उनके वो आदर्श होते थे। क्षेत्रीय सीमांतों से परे कथक नृत्य की कहानी। यदि शूरवीरता की परंपराएँ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न रूपों में मिल सकती हैं, तो नृत्य के विषय में भी यही सच है। आइए नृत्य के एक रूप कथक के इतिहास को देखें। ये नृत्य शैली उत्तर भारत के अनेक भागों में जुड़ी हुई है। कथक का वैसे अर्थ होता है कथा, मंदिरों वगैरह में ऐसा कथा द्वारा, कहानी द्वारा या कथा कहकर सुनाना ही कथक शब्द है। कथक शब्द कथा शब्द से निकला है, कथाएँ करना, जिसका प्रयोग संस्कृत तथा अन्य भाषाओं में कहानी के लिए किया जाता है। कथक मूल रूप से उत्तर भारत के मंदिरों में तथा यानी कहानी सुनाने वालों की एक जाति थी। उन लोगों का काम होता, जैसे यहाँ चारण भाट होते हैं, उसी प्रकार उत्तर भारत में कथक जो कहानी सुनाने वाले लोग होते थे, तो ये कथाकार कहलाते थे। ये कथाकार अपने हाव भाव तथा संगीत से अपने कथावाचन को अलंकृत किया करते थे। पंद्रहवीं तथा सोलहवीं शताब्दियों में भक्ति आंदोलन के प्रसार के साथ कथक एक विशिष्ट नृत्य शैली का रूप धारण करने लगा। राधा कृष्ण के पौराणिक आख्यान यानी कहानियाँ लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे। राधा कृष्ण का ऐसे नाटक करते थे, ऐसा राधा और कृष्ण बनकर ऐसे लोक नाट्य करते थे, प्रस्तुत करते थे, जिन्हें रास लीला कहा जाता था और उसी को रास लीला कहा जाता था। राधा और कृष्ण भगवान की कहानियों का जो नाट्य करते थे। रासलीला में लोक नृत्य के साथ कथक कथाकार के मूल हाव भाव भी जुड़े होते थे। तो इसमें एक कथाकार का भी होता है जो कथा सुनाता था और नाट्य भी होता था। इस प्रकार से उनको रासलीला कहा गया, जो राधा कृष्ण का जो नाट्य करते थे उसको। मुगल बादशाहों और उनके अभिजातों के शासनकाल में कथक नृत्य राज दरबार में प्रस्तुत किया जाता था। तो मुगल बादशाहों के समय भी राज दरबार में भी इनको प्रस्तुत किया जाता था कथक नृत्य को, जहाँ इस नृत्य ने अपने वर्तमान अभिलक्षण अर्जित किए और वह एक विशिष्ट नृत्य शैली के रूप में विकसित हो गया। तो ऐसा करते करते एक नई शैली हो गई, एक नृत्य शैली हो गई इसकी कथक की। आगे चलकर ये दो परंपराओं अर्थात घरानों में या फला फूला, जैसे राजस्थान जयपुर के राज दरबारों में और लखनऊ में, मतलब ये दो घरानों विशेषकर एक राजस्थान के जयपुर में और दूसरा लखनऊ में। अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह के संरक्षण में ये एक प्रमुख कला रूप में उभरा। जो अवध के नवाब थे वाजिद अली शाह, उन्होंने इसको जरूर संरक्षण दिया और उनके समय में ये प्रमुख कला के रूप में उभरा। 1850-1875 के दौरान ये नृत्य शैली के रूप में इन दो क्षेत्रों में ही नहीं बल्कि दो क्षेत्र कौन से, एक जयपुर दूसरा लखनऊ, इसके अलावा भी आज के पंजाब, हरियाणा, जम्मू और कश्मीर, बिहार तथा मध्य प्रदेश के निकटवर्ती इलाकों में भी पक्के तौर पर संस्थापित हो गया। तो इन राज्यों में भी ये कथक शुरू हो गया नृत्य। इसकी प्रस्तुति में क्लिष्ट तथा द्रुत पद संचालन, उत्तम वेशभूषा तथा कहानियों के प्रस्तुतिकरण एवं अभिनय पर जोर दिया जाने लगा। तो इसमें शब्द कुछ क्लिष्ट भी होते थे और जो संचालन करते थे उनकी वेशभूषा बहुत उत्तम होती थी, अच्छी होती थी और कहानियाँ जो प्रस्तुतिकरण करते थे वो अभिनय के साथ, अभिनय पे जोर दिया जाता ताकि लोगों को आसानी से समझ में आए, अभिनय के साथ ऐसा करते थे। अनेक अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों की तरह कथक को भी 19वीं तथा 20वीं शताब्दियों में अधिकांश ब्रिटिश प्रशासकों ने नापसंद किया। तो इस कथक नृत्य को ब्रिटिश शासनकाल में उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी में उन्होंने पसंद नहीं किया, फिर भी ये जीवित बचा रहा और गणिकाओं द्वारा पेश किया जाता रहा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद तो देश में इसे छह शास्त्रीय नृत्य रूपों में मान्यता भी मिल गई। तो बीच में अंग्रेज़ साल, अंग्रेज़ों का जब शासन था, उस समय ज़रूर इसके ऊपर रोक लगाई, उनको पसंद भी नहीं था, जो उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी में था। फिर भी लोगों ने इसको ज़िंदा रखा और भारत स्वतंत्र हुआ तो इसको और ज़्यादा मान्यता मिल गई। फिर है शास्त्रीय नृत्य। किस कला रूप को शास्त्रीय माना जाए? तो इस प्रश्न का उत्तर देना अक्सर बहुत कठिन होता है। मतलब कौन सी कला है जिसको शास्त्रीय मानी जाए? तो इस प्रश्न का उत्तर देना थोड़ा सा कठिन होता है। क्या हम उस रूप या शैली को शास्त्रीय कहते हैं जिसका विषय धार्मिक हो? अब शास्त्र का अर्थ क्या हो सकता है? जैसे धार्मिक, उसको हम शास्त्र कहें। अथवा क्या हम उसे शास्त्रीय इसलिए मानते हैं क्योंकि उसके लिए अत्यधिक कौशल की आवश्यकता होती है, या किसी शास्त्र में अधिक कौशलता हो उसको शास्त्रीय माने, या धार्मिक प्रवृत्ति को शास्त्रीय माने, किसको माने? जो कई वर्षों के लंबे प्रशिक्षण से ही प्राप्त होता है। अथवा ये शास्त्रीय इसलिए हैं क्योंकि ये निर्धारित नियमों के अनुसार ही प्रदर्शित या प्रस्तुत किया जाता है। तो ये शास्त्रीय का अपना नियम होता है, नियम के अनुसार ही प्रस्तुत करना पड़ता है, प्रदर्शित करना पड़ता है और उसमें विभिन्नताओं को प्रोत्साहन नहीं दिया जाता है। ये ऐसे प्रश्न हैं जिन पर हमें विचार करने की आवश्यकता है। ये भी स्मरणीय है कि बहुत से ऐसे नृत्य रूपों में जिन्हें लोक नृत्य की श्रेणी में रखा गया है, वे विशेषताएं पाई जाती हैं जिन्हें शास्त्रीय रूपों का विशिष्ट लक्षण बताया जाता है। यद्यपि शास्त्रीय विशेषण का प्रयोग उन कला रूपों की श्रेष्ठता का सूचक हो सकता है, फिर भी ये हमेशा शब्द से सही नहीं होता है। अन्य नृत्य रूप में जिन्हें इस समय शास्त्रीय माना जाता है निम्नलिखित हैं, जैसे भरतनाट्यम जो तमिलनाडु में है, वहाँ इसको शास्त्रीय माना जाता है। कथाकली केरल में है, ओडिसी उड़ीसा में है, कुचिपुड़ी जो आंध्र प्रदेश में है, मणिपुरी जो मणिपुर में है। तो अपने अपने क्षेत्र का अलग अलग जो वहाँ का शास्त्रीय होता है तो उनके नाम भी अलग अलग हैं और उनको अलग अलग प्रकार से ये शास्त्रीय माना जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न, आठवीं शताब्दी में राजस्थान के अधिकांश भूभाग पर किसका शासन था? प्रश्न दो, रासलीला किसे कहते हैं? प्रश्न तीन, शास्त्रीय नृत्य कौन कौन से हैं, नाम लिखिए। प्रश्न चार, चारण भाट ने सूरवीरों की उपलब्धियों को, उपलब्धियों की उद्घोषणा क्यों की? प्रश्न पाँच, कथक के प्रमुख संरक्षण कौन थे?